आज का हमारा टॉपिक है Refrigerated Microtome. अब देखिए Refrigerated Microtome और इसको हम Cryostat भी कहते हैं। अब Cryostat है क्या, देखिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ। Cryostat एक प्रकार से रोटेटरी Microtome है। एक प्रकार का Cryostat क्या है, एक प्रकार रोटेटरी Microtome. और रोटेटरी Microtome क्या होता है, इसके अंदर नाइफ फिक्स रहता है और टिश्यू ब्लॉक जो होता है वो मूवेबल होता है। तो Cryostat क्या है, रोटेटरी Microtome, उस, उसमें और क्या लगा रखा है, anti roll plate, anti roll plate. और इन जो ये एंटी रोल प्लेट और रोटेटरी Microtome है, ये अपन ने प्लेस कर रखा है एक रेफ्रिजरेटर में, रेफ्रिजरेटर में जो कि थर्मोस्टेटिकली कंट्रोल्ड है। तो Cryostat क्या है, rotatory microtome plus anti roll plate, जिनको हम रेफ्रिजरेटर में रख रखा है, जो कि थर्मोस्टेटिकली कंट्रोल्ड है। और इस रोटेटरी Microtome को हम बाहर से ऑपरेट करते हैं। ये है डेफिनेशन। तो सबसे पहले अगर आप Cryostat क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले अपन को डेफिनेशन लिखनी है। Cryostat एक टाइप का Microtome, रोटेटरी Microtome है, जिसके साथ एंटी रोल प्लेट है, जो कि है ना मतलब दोनों एक रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट में कंट्रोल रेफ्रिजरेटर में रखे हुए हैं, और और रोटेटरी Microtome हम बाहर से ऑपरेट करते हैं। देखिए, in cryostat a rotatory microtome with an anti roll plate housed in a thermostatically controlled refrigerated cabinet is used while the rotatory microtome movement is operated from outside the cryostat. और इसमें टेम्परेचर कितना रहता है, माइनस तीस डिग्री। तो ये है Cryostat. अब हम इसको कैसे सेटल करते हैं और किस तरह से हम सेक्शंस काटते हैं वो है अपना अगला समझा रखा है यहाँ पे। देखिए तो देखिए सबसे पहले क्या करना है अपन को, Cryostat का स्विच ऑन करना है। जो ये Cryostat है इसका स्विच ऑन करना है, पहले स्विच ऑन करना है, जो एंटी रोल प्लेट है उनको अपनी जगह पे रखना है। और स्विच ऑन करना है ना वो हमें पहले करना है, थोड़े घंटे पहले, ताकि हम है ना माइनस बीस डिग्री या उससे भी कम टेम्परेचर ऑब्टेन कर सके। तो देखिए switch on the cryostat along with the knife, knife डाल दिया, हाँ, और inserted in several, several hour before the procedure for attaining the operating temperature generally minus twenty degree. तो देखिए स्विच ऑन करना है Cryostat को और नाइफ को अपनी जगह पे डालना है, ताकि हम, और वो भी प्रोसीजर के कुछ घंटे पहले, ताकि हम माइनस बीस डिग्री या मतलब ऑपरेटिंग टेम्परेचर हम, हमें मिल सके। फिर small piece of fresh unfixed tissue जो कि चार एम एम का होगा, फ्रेश अनफिक्स्ड टिश्यू जो कि काटा हुआ है, उस फ्रेश अनफिक्स्ड टिश्यू को हम है ना हमें रखना है ऑब्जेक्टिव डिस्क पे। कहाँ पे रखना है, ऑब्जेक्टिव डिस्क पे, और वो भी डीप फ्रीज शेल्फ की। डीप फ्रीज शेल्फ के अगर हम, हम ऑब्जेक्टिव डिस्क पे अगर टिश्यू रखेंगे फ्रेश अनफिक्स्ड, ये काट के वो रखा, तो वो क्या होगा, अब फ्रीज के अंदर हम कोई भी टिश्यू रखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, मतलब फ्रोजन हो जाएगा। तो देखिए स्मॉल पीस को रखना है डीप फ्रीज में एक से दो मिनट के लिए, तो टिप्पू, टिश्यू इज रैपिडली फ्रोजन, हाँ, और फ्रोजन हो गया। अब ये है फ्रोजन हो गया। Now the objective disc having frozen tissue is inserted into microtome objective clamp, और फिर उस ऑब्जेक्टिव डिस्क पे जो टिश्यू था उसको हमने रखना है ऑब्जेक्टिव क्लैंप पे। और अब हमें एंटी रोल प्लेट प्लेस करनी है। पहले पहले हमने नाइफ प्लेस किया था, एंटी रोल प्लेट नहीं, यहाँ पे नाइफ प्लेस किया था पहले, और अब हम ऑब्जेक्टिव क्लैंप को रख के और अब हमें एंटी रोल प्लेट को अपनी उसकी जगह पे रखना है। और अब मैनुअल मूवमेंट से हमें सेक्शन काटना है। तो मैनुअल मूवमेंट से काटेंगे, कैसे काटेंगे? अपने नाइफ तो फिक्स रहेगा तो और टिश्यू रहेगा जो मूवेबल रहेगा, तो उस मूवेबल टिश्यू को अपने बाहर से ऑपरेट करके हमें मैनुअल मूवमेंट से सेक्शन काटना है। तो नाइफ पे सेक्शन कट जाएंगे और फिर नाइफ से सेक्शन हम डायरेक्ट ग्लास स्लाइड पे ले लेंगे। और ग्लास स्लाइड पे कैसे लेंगे, टेम्परेचर का डिफरेंस रहेगा इन दोनों के बीच में, तो वो अपने आप ही ग्लास स्लाइड पे आ जाएंगे। तो देखिए, section is picked from knife directly into the glass slide. और एंटी रोल प्लेट का काम क्या होता है, यहाँ पे एंटी रोल प्लेट है, हमने ये क्यों लगाई है, इसका काम होता है प्रिवेंट करता है ये फोल्डिंग को। तो हम जैसे ग्लास स्लाइड पे, अब देखिए यहाँ पे by manual movement sections are cut at desired thickness, the anti roll plate prevent folding of sections, the section is picked from knife directly into the glass slide, a glass size is lowered on the knife one M M from section. अब ग्लास स्लाइड को हमें नाइफ से एक एम एम नीचे रखना है। The section comes automatically on the glass slide, section अपने आप ग्लास स्लाइड पे आ जाएंगे because of difference in temperature between the section and slide, क्योंकि टेम्परेचर का डिफरेंस है, ग्लास स्लाइड पे अलग टेम्परेचर है और नाइफ पे अलग टेम्परेचर, तो अपने आप ही यहाँ पे आ जाएंगे। और the section is ready for staining, और उसी तरह सेक्शन रेडी है staining के लिए। अब हम cryostat को डिफोरेस्टेट कर देंगे और क्लीन कर देंगे on weekends and clean on weekends, और है ना वीकेंड्स पे हम cryostat को क्लीन कर देंगे। तो ये cryostat मतलब फ्रोजन टिश्यू के लिए काम आता है, ये काटने के लिए और उनको स्टेन करने के लिए, और मतलब यही है और कुछ है नहीं ज़्यादा। पहले है ना मतलब वापस अगर एक सेकंड बताऊं तो हमें ऑपरेटिंग टेम्परेचर मतलब माइनस बीस करना है, स्विच ऑन कर देना, फिर हमें है ना उस पीस को रखना है ऑब्जेक्टिव डिस्क पे, और फिर पीस जम जाएगा, फिर उसको ऑब्जेक्टिव क्लैंप पे रखना है और एंटी रोल प्लेट करनी है, फिर मैनुअल मैनुअल मूवमेंट से काटना है, और फिर हमें ना टिश्यू है ना जो है ना नाइफ पे आ जाएगा, वो हमें ग्लास स्लाइड पे लेना है। कैसे लेंगे हम, एक थोड़ा सा नीचे रखेंगे ग्लास स्लाइड को तो वो टेम्परेचर के डिफरेंस की वजह से अपना आप आ जाएगा, और फिर हम उसको कर देंगे स्टेन, और फिर हम cryostat को डिफॉरेस्ट करके वीकेंड पर क्लीन कर देंगे। तो ये हो गया cryostat, और cryostat या रोटेटरी Microtome है ये वो। अब इसके एडवांटेज क्या है, अब एडवांटेज ये है कि ये सेक्शंस जो कट करता है वो थिन होते हैं, पतले होते हैं, और better control of temperature, temperature का अच्छा कंट्रोल हो रहा है, और, और ये इक्विपमेंट पोर्टेबल है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। और डिसएडवांटेज क्या है कि ये, ये जो इक्विपमेंट है वो एक्सपेंसिव है। और अब हमने बोला कि वो staining करता है, तो देखिए हमने पिछली बार भी पढ़ा था कि हम मतलब फ्रोजन सेक्शन में, और आज हमने ये रेफ, मतलब है ना cryostat पढ़ा, तो इसको जो staining करते हैं उस staining का नाम है Toluidine blue staining. चार स्टेप में बहुत सिंपल staining है। अब, अब जब हमने सेक्शंस बनाए हैं जो कि उस पर स्लाइड पे है, उसको हम क्या करेंगे, जैसे सपोज कीजिए ये सेक्शंस है, ये ग्लास स्लाइड है और ये सेक्शंस है। अब इन सेक्शंस को हम क्या करेंगे, इस पर हम डाल देंगे Toluidine ब्लू।
जीरो पॉइंट फाइव परसेंट होना चाहिए, आधे मिनट से तीस सेकंड से एक मिनट तक, तीस से साठ सेकंड बोल सकते हैं। तो देखिए आधे मिनट से एक मिनट तक डाला हमने Toluidine blue सॉल्यूशन प्ले उस पर, फिर हम पानी के साथ धो देंगे और फिर हम माउंट कर देंगे वाटर और ग्लिसरीन से और कवर स्लिप लगा देंगे और फिर हम उसको माइक्रोस्कोप के अंदर एग्जामिन कर देंगे। तो ये हो गया अपना Cryostat और Toluidine blue staining. अब हम अगला टॉपिक पढ़ेंगे जो कि होगा अपना माउंटिंग टेक्निक या फिर माउंट्स के बारे में।